हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत बहुत ही खूबसूरत रोज़ फ्लावर के साथ। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, कितना खूबसूरत अभी ये खिलने वाला है। एक दो दिन में ये पूरी तरीके से खिल जाएगा और बहुत ही बिग साइज़ का फ्लावर आता है, देखने में बहुत ही खूबसूरत। और यहाँ पर आप देख रहे हैं वो येलो कलर का रोज़ है और एक और रोज़ फ्लावर खिलने वाला है, उसको भी मैं दिखाती हूँ। ये डबल डिलाइट है फ्रेंड्स और इसकी खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त होती है और बहुत ही सुंदर दिखता है ये। ये देख रहे हैं ये। तो आज जो वीडियो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ वो मेरे बहुत सारे व्यूवर्स और सब्सक्राइबर ने मुझे पूछा है कि आप kalanchoe में कौन सा fertilizer यूज़ करती हैं जिससे कि आपका जो प्लांट है वो इतनी अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग करता है। तो सबसे पहले आप मेरे kalanchoe plant को देख लीजिए। और ये मेरा दो से ढाई साल पुराना प्लांट है। और ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, इसका मदर प्लांट मैं आपको दिखाती हूँ। ये जो है ये मदर प्लांट है और इसी की कटिंग से मैंने ये दो नए प्लांट तैयार किए थे पिछले साल। और देखिए कितना अच्छे से इसमें फूल आ रहे हैं, रेड कलर का फ्लावर है और देखने में बहुत ही खूबसूरत हाइब्रिड kalanchoe का प्लांट है ये। और पिछले साल मैंने इसको ऐड किया था अपने गार्डन में, ये येलो कलर और ये जो देख रहे हैं ये ऑरेंज कलर, ये देख रहे हैं फ्रेंड्स ये। और इसी की कटिंग से मैंने ये देखिए यहाँ पर दो नए प्लांट तैयार किए हैं इस बार। ये येलो वाला है और ये ऑरेंज वाला है। और रेड कलर का तो मेरे पास बहुत सारे कटिंग्स से रेडी हुए हैं फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं यहाँ पर भी आप जेड प्लांट के साथ। और ये देखिए छोटा सा बॉटल में मैंने कटिंग लगाया था, ये भी फ्लावरिंग कर रहा है। बहुत सारे हमारे साथी पूछते रहते हैं फ्रेंड्स कि हमारे kalanchoe में फ्लावर नहीं आ रहे हैं, तो देख सकते हैं आप एक इतना छोटा प्लांट है और इसमें भी फ्लावरिंग आ रही है, हो रही है। और देसी वैरायटी का भी है मेरे पास, ये देख रहे हैं ये देसी वैरायटी का kalanchoe का प्लांट है, इसको भी मैंने इसी साल अपने गार्डन में ऐड किया है कटिंग से। और ये देखिए ये इतने सारे प्लांट है। और ये देखिए ये ये सूख रहा है, इसको मैं हटा दूंगी, ये बहुत पहले से ही सूख रहा था फ्रेंड्स, मैंने रहने दिया था। और यहाँ से देखिए ये कितना खूबसूरत कोलियस के साथ लगा हुआ है। तो बहुत ही ये मेरे ख्याल से ये बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, easy to maintain, easy to care लगता है मुझे ये प्लांट, क्योंकि इसकी प्रोपोगेशन बहुत इजीली कटिंग से हो जाती है और लीव से भी इसकी प्रोपोगेशन हो जाती है। लेकिन लीव से जो प्लांट निकलता है फ्रेंड्स, उसमें प्रोसेस बहुत धीमा चलता है, बहुत स्लो चलता है। इसलिए मैं आप लोग को सलाह दूँगी कि इसकी आप छोटी सी कटिंग लगा लीजिए पाँच छः इंच की, वो आसानी से प्रोपोगेट हो जाता है। तो इसकी मिट्टी वेल ड्रेन होनी चाहिए क्योंकि ये सेकुलेंट फैमिली से बिलोंग करता है ये प्लांट। इसके जो पत्ते होते हैं उसमें पानी जमा रहता है फ्रेंड्स। तो आप इसकी मिट्टी वेल ड्रेन तैयार करिए और पानी देते समय आप विशेष ध्यान दीजिए। मैं तो दो दिन, तीन दिन के गैप में पानी देती हूँ अपने प्लांट को और ये बहुत ही अच्छा चल रहा है। और fertilizer में मैं, जो मेरा मेन fertilizer है वो वर्मी कंपोस्ट है फ्रेंड्स। और जो मैं सहायक fertilizer के रूप में जो यूज़ करती हूँ वो मस्टर्ड के का लिक्विड fertilizer होता है। और साथ में मैंने आप लोग के साथ कई बार शेयर भी किया है, बताया भी है कि मैं सुपर सोनाटा का लिक्विड टॉनिक भी अपने सारे प्लांट पर यूज़ करती हूँ, उसका भी रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा आता है। और कम से कम पंद्रह से बीस दिन के गैप में आप fertilizer दीजिए, क्योंकि ओवर fertilizer से भी हमारे प्लांट ख़राब हो जाते हैं। और आज मैं जो आप लोग के साथ शेयर करूँगी वो उसका रिज़ल्ट भी मुझे काफ़ी अच्छा मिला है। तो वो एक समुद्री घास से तैयार किया हुआ fertilizer होता है फ्रेंड्स, जो ग्रेनुअल फॉर्म में आता है और मैं वही आप लोग को दिखाऊँगी आज। और ये देख रहे हैं, ये इस तरह से मैंने एक पैकेट एक किलो का लिया हुआ है, नासा गोल्ड नाम से है ये fertilizer और ये समुद्री घास से तैयार किया हुआ fertilizer है। इसका रिज़ल्ट भी मुझे बहुत ही अच्छा मिला है। इसी साल मैंने ये जो fertilizer है उसको अपने गार्डन में ऐड किया है और मैं आपको दिखाती हूँ। आज मैं वही अपने प्लांट पर दे रही थी तो सोचा आप लोग को भी बता दूँ। ये देखिए इस तरह से ग्रेनुअल फॉर्म में आता है और बिल्कुल एक छोटा चाय का चम्मच आप अपने सारे प्लांट पर दे दीजिए, गुड़ाई कर दीजिए चाहे तो, और चाहे तो आप ऐसे ही डाल दीजिए। ये देखिए थोड़ा सा पंद्रह से बीस दाने एक एक प्लांट पर आप डाल दीजिए, तो इसका रिजल्ट भी मुझे काफ़ी अच्छा मिला है। और सारे प्लांट में आप डाल सकते हैं। ये देखिए जरबेरा के में भी मैं डाल रही हूँ, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा, और बिल्कुल इसकी मैं गुड़ाई कर दूँगी थोड़ी देर बाद। और बस फ्रेंड यही आ, मैं देते रहती हूँ अपने प्लांट पर और मुझे इसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा आ, मिलता भी है। और ये देखिए समय समय पर आप नीम ऑयल का भी स्प्रे करते रहिए अपने प्लांट पर, ताकि प्लांट पर किसी प्रकार से डिजीज़ ना लगे। और फ्लावर इसके बहुत लॉन्ग ब्लास्टिंग रहते हैं फ्रेंड, बहुत लंबे समय तक बने रहते हैं इसके फ्लावर प्लांट पर। लगभग एक महीने से, एक महीने से ये खिला हुआ है और अभी एक महीने और इसमें रहेगा प्लांट पर। तो यदि आपको इस तरह के फ्लावर के शौक़ है जो लंबे समय तक आपके गार्डन में बने रहे, प्लांट पर बने रहे, तो आप kalanchoe का प्लांट ज़रूर ग्रो करिए। थोड़ा सा कॉस्टली आता है इसका प्लांट, जैसे पॉट में लगा हुआ, जैसे इस तरह से आप प्लांट लेंगे तो आपको ये डेढ़ से दो सौ रुपये में मिल जाएगा। हमारे यहाँ मैं जहाँ से लेती हूँ भिलाई से, तो यहाँ वहाँ पर ये प्लांट मुझे डेढ़ से दो सौ रुपये इसकी प्राइस होती है फ्रेंड्स। तो आप अपने चॉइस के हिसाब से पॉली बैग वाला चाहे आप पॉट वाला प्लांट ले सकते हैं और कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है ये प्लांट। तो यही शेयर करना था आज। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए happy gardening, bye, thank you.